हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री राम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी लोगों का EduTap Teaching Pariskha में तहे दिल से स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग, जल्दी से बताओ। I hope सब बहुत अच्छे हैं और अब एग्जाम की तैयारी भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। Thank you so much Nikki Kumari ji. अ, जो लोग भी लिखते हैं कि मैम हम वेट कर रहे हैं, आप लोग फिक्र मत करो फ्रेंड्स। एग्जैक्ट सिक्स ओ क्लॉक आप लोगों का सेशन स्टार्ट होता है और मैं छः बजे ही स्टार्ट करती हूँ। ऐसा बहुत रेयर चांस होता है जब वाकई में कोई प्रॉब्लम हो, कोई टेक्निकल इशू हो, जो सेशन एक आधे मिनट ऊपर हो जाए। आप लोग जल्दी सेशन में जुड़ जाते हैं, रिवाइज करो, ठीक है, जल्दी जुड़ो, रिवाइज करो, बैठो नहीं, एक दूसरे से क्वेश्चन पूछो, कोई भी क्वेश्चन पूछो रैंडम। अच्छा बताओ भैया असम के नेशनल पार्क क्या है, अच्छा राजस्थान के नेशनल पार्क क्या है, या कुछ भी आप लोग एक दूसरे से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। हेलो मनप्रीत सिंह जी, विदुषी भारद्वाज, सुरुचि कुमारी, शिवानी, सिराजुल, जय मिश्रा, आरिफा, अर्चना, प्रिया शुक्ला, नगमा, निकी कुमारी, शायद आप सभी लोगों का क्लास में स्वागत है। संदीप कुमार, रवि दयाल। तो चलो फ्रेंड्स आज के सेशन को ठीक है स्टार्ट करते हैं। अ, मैंने रिवीजन आप लोगों को वैसे बहुत सारी क्लासेस रिवीजन पे ले ली है, बट रिवीजन सीरीज में मैं ये सोच रही हूँ कि अब कुछ रैंडम टॉपिक उठाए जाएं। जैसे मुझे किसी ने डाउट में बोला था फोरम पे कि ma'am basic concepts of physics को कराओ, तो मैं उन्हें बता दूं, मैंने उन्हें वहाँ पे रिप्लाई किया था आपके लिए बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ फिजिक्स के आज इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स प्लस क्वेश्चन किस प्रकार के पेपर में आते हैं वो देखेंगे। चैप्टर वाटर, चैप्टर एनिमल और बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ फिजिक्स से आए हुए क्वेश्चंस सारे के सारे आज हम पेपर में देखेंगे। कल आपके फेवरेट टॉपिक पे सेशन रहेगा फ्रेंड्स, ट्रेन और ट्रेन जर्नी के questions, map and map and direction पे क्वेश्चन। तो कल के सेशन में जरूर जुड़िएगा छः बजे। जिनको अभी भी ट्रेन जर्नी के क्वेश्चंस में दिक्कत होती है फ्रेंड्स, अब दिक्कत नहीं रहेगी। ट्रिक को यूज करते हुए अच्छे से हम प्रीवियस ईयर आए हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। मेरे सेशंस कैसे रहते हैं इसे डिस्कस करते हैं। ट्यूसडे वेनसडे मेरे छः बजे, अ, EVS पे सेशन रहते हैं और EVS की पेडागॉजी पढ़ाती हूँ मैं फ्रेंड्स। थर्सडे फ्राइडे को साइंस और साइंस की पेडागॉजी और सैटरडे को कभी कभार EVS पे सेशन हो जाएगा और कभी कभार साइंस पर सेशन हो जाता है। जैसे लास्ट वीक साइंस का मॉक टेस्ट था, इस week most probably I hope EVS पर मॉक टेस्ट होगा आप लोगों का। ठीक छः बजे सेशन होगा, सेशन में जुड़ना मत भूलिए फ्रेंड्स, बहुत हेल्पफुल सेशन रहेंगे ये। एंड के सेशंस बहुत हेल्पफुल है, एग्जाम ओरिएंटेड हैं, जो भी आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बार बार रिपीट होते हैं, क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, वो सब कुछ सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सभी को मेरा गुड गुड इवनिंग है।
Thank you so much Neha Mahajan ji. अगर आपको ट्रेन की ट्रिक इजी लगी और क्वेश्चन सॉल्व हुए, थैंक यू सो मच। तो चलो फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया, फटाफट सेशन के लिंक को कॉपी करो और शेयर करो जहां जहां पर आप लोग कर सकते हैं। और जब भी ऐसे अब ये वाली सीरीज चलेगी, देखो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैंने आपको 2012 तक करा दिए, 2011 का पेपर बचा है वो भी मैं आपको सॉल्व करवा दूंगी, ठीक है। जब भी ये सीरीज चलेगी कि रैंडमली आपके कोई भी एक दो टॉपिक से previous year question plus revision होगी, तो आप लोगों को क्या करना है, अगर बाई चांस जैसे वाटर टॉपिक आप पढ़ चुके हैं, ठीक है, मान लो आप एनिमल्स टॉपिक पढ़ चुके हैं, Basic Concepts Of Physics पढ़ चुके हैं, तो कुछ मत करो, इन टॉपिक्स को फटाफट से रिवाइज करो। वैसे तो रिवाइज करने की जरूरत नहीं है मेरे पढ़ाए हुए पर, बट फिर से सेशन में जुड़ जाओ ऐसे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तीन सब्जेक्ट तीन टॉपिक्स के डिस्कस हो रहे हैं, देखता हूँ ये तीन टॉपिक मुझे कितने आते हैं। उसके बाद जितने भी प्रीवियस ईयर इन तीनों टॉपिक से आए हुए हैं आपके पुराने सालों में पेपरों में, ठीक है, वो सारे कर डालो। आज water, basics concepts of physics और हम क्या पढ़ने वाले हैं एनिमल्स, इन तीनों के कुछ क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट हम आज करेंगे। इन तीनों से आए हुए जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर में क्वेश्चन है सारे कर डालो। टॉपिक वाइज रिवीजन मैं आपको करा दूंगी, प्रीवियस ईयर मैं आपको करा दूंगी, मॉक टेस्ट मैं आपको करा दूंगी, तो फिक्र मत करो। और EVS की पेडागॉजी भी हम लोग देख लेंगे मेरे दोस्तों। हाँ बिल्कुल, EVS की पेडा मैराथन क्लासेस भी होने वाली हैं, कराऊंगी मैं फ्रेंड्स, टेंशन मत लो। दामिनी जी ट्रैवल के क्वेश्चंस करा दीजिए, आपने बोला कल ही ट्रैवल के क्वेश्चंस है। ये रहा हमारा पहला सवाल आज का। फटाफट से बताएं कि अगर आप एग्जाम में बैठे होते तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर लगाते मेरे friends. While discussing about friction, a teacher gave a number of examples to explain the concept. Some of the examples were friction is useful to our day-to-day life as quoted by the teacher given below. उन्होंने बोला है फ्रिक्शन घर्षण के बारे में पढ़ाते हुए जो शिक्षक है वो कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में चर्चा करती हैं। इनमें से कौन से एग्जाम्पल्स हैं जो नीचे दिए हैं जो फ्रिक्शन से रिलेट करते हैं, सही बैठे फ्रिक्शन के घर्षण के कॉन्सेप्ट के ऊपर। We are able to write because of friction between tip of pen and paper. जो हमारे पेन की टिप है और हमारा कागज है, अगर हम उस पर लिख पाते हैं तो घर्षण की वजह से लिख पाते हैं, फ्रिक्शन की वजह से लिख पाते हैं। We are able to walk because of friction between our feet and the ground. जो हमारे पाँव है और हमारा ग्राउंड है उसमें फ्रिक्शन होती है, घर्षण होती है, जिस वजह से हम लोग चल पाते हैं। A ball thrown vertically upwards come back to us due to friction. अगर हम किसी बॉल को ऊपर हवा में उड़ाएंगे वो वापस हमारे हाथों में आएगा फ्रिक्शन घर्षण की वजह से। We are, up, we are apply, able to stop a moving vehicle by applying brakes because of friction. कोई भी साइकिल, व्हीकल, गाड़ी आप चला रहे हैं, अगर आप ब्रेक लगाते हैं तो वो रुकता है। अब ये जो व्हीकल रुका वो फ्रिक्शन घर्षण की वजह से रुका। बताएं मेरे दोस्तों करेक्ट एग्जाम्पल इनमें से कौन से थे? क्या बात है, वेरी गुड फ्रेंड्स।
बिल्कुल बढ़िया फ्रेंड्स, ठीक है, ठीक है पुलकित रावत जी, आपका क्लास में स्वागत है। तो चलो मेरे दोस्तों देखते हैं इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर है कि डी, ए और बी तीनों करेक्ट एग्जाम्पल्स थे, सी नहीं था friends. A ball thrown vertically upwards come back to due to friction, ऐसा नहीं होता। अगर हम किसी भी बॉल को वर्टिकली अपवर्ड फेंकते हैं वो वापस हमारे हाथ में आता है तो वो ग्रेविटी की वजह से, गुरुत्वाकर्षण की वजह से आता है, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से आता है, फ्रिक्शन घर्षण की वजह से नहीं आता। बहुत ईजी सवाल, Basic Concepts Of Physics से आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर था और सभी लोगों ने करेक्ट लगाया। Very good friends. Next question friends, फिर से Basic Concepts Of Physics से भी एक क्वेश्चन पूछा गया। जल्दी बताएं आपके अकॉर्डिंग इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आपसे पूछा है what is the mass of an object, एक ऑब्जेक्ट का द्रव्यमान क्या होगा अगर उसकी डेंसिटी, घनत्व आपको दी है 15 ग्राम पर मिलीलीटर और वॉल्यूम आपको 3 मिलीलीटर दे के रखी है, तो ये बताएं कि उसका द्रव्यमान क्या होगा, मास क्या होगी। रिलेशनशिप सोचिए फ्रेंड्स, उससे क्वेश्चन सॉल्व होगा। ये भी आपके प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है Basic Concepts Of Physics से। स्वाति श्री जी, आप बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, तभी आपको नोटिफिकेशन आएगा। थैंक यू सुनीता जी। ठीक है फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन को प्रेस, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और टेलीग्राम का चैनल जरूर ज्वाइन करें मेरे फ्रेंड्स। जो भी लोग टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करेंगे EduTap CTET KVS के नाम से, आप लोगों को नोटिफिकेशन जरूर मिलेगी वहां पर। तो चलिए आंसर्स बहुत सारे आ गए हैं और बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स आप लोगों से क्या पूछा गया था, what is the mass of an object with density of 15 gram millilitre. भैया डेंसिटी दे दी, घनत्व दे दिया, हम सबको पता है डेंसिटी मास अपॉन वॉल्यूम होती है, द्रव्यमान अपॉन आयतन होती है हमारी डेंसिटी। डेंसिटी आपको क्वेश्चन में 15 दे रखी थी, मैंने यहाँ पर डाल दी। मास आपसे पूछा गया जो हम ढूंढेंगे, वॉल्यूम 3 मिलीलीटर यहाँ पर आपको देखे रखी है, यहाँ 3 डालो, ये 3 वहां जाकर मल्टीप्लाई होगा तो 15 इंटू थ्री फोर्टी फाइव ग्राम इसका करेक्ट आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर 1 में दिया था, बिल्कुल सही। और ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में Basic Concept Of Physics से आया हुआ था।
बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, शाबाश। Thank you so much Damini ji. अगला सवाल मेरे दोस्तों ये रहा, What will be the weight of an object on the surface of the earth whose mass is 10 kilogram on the moon surface? एक ऑब्जेक्ट का वेट क्या होगा सरफेस ऑफ अर्थ पर अगर उसका जो मास है वो 10 के केजी दिया है ऑन मून सरफेस? जल्दी से बताएं इसका क्या होगा। अगर हम लिंक देखें तो हम बहुत बारी फ्रेंड्स इसका लिंक लगाते हैं, तो ये फॉर्मूला आप लोगों को बखूबी पता है और इस फॉर्मूले से रिलेटेड जो भी हम लोग लिंक यूज करते हैं, कनेक्शन यूज करते हैं, उन सारी बातों को भी रिवाइज करेंगे सेशन में, ठीक है। वेरी गुड कपिल देव जी, शाबाश। तो फ्रेंड्स वेरी गुड, सभी लोगों का बहुत बहुत करेक्ट लिंक भी लग रहा है, आंसर भी आ रहा है। तो चलो डिस्कस करें इसका आंसर क्या है। उससे पहले और जो भी लोग लगाना चाहते हैं लगा लगा दें, कोई बी कह रहा है, कोई सी कह रहा है, वेरी गुड, ऑलमोस्ट सभी का करेक्ट है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर टू सिक्सटी न्यूटन्स इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। देखेंगे कैसे होगा ये क्वेश्चन। अब आप सबको एक बात पढ़ाई थी, वस्तु का चंद्रमा पे भार अपॉन वस्तु का पृथ्वी पे भार वन अपॉन सिक्स के बराबर होता है, ठीक है। अब सिक्स याद आ गया, क्वेश्चन कराने से पहले सिक्स के सारे लिंक्स को हम लोग रिवाइज करेंगे, आप भी कमेंट सेक्शन में लिखें, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। सिक्स से फ्रेंड्स हमें याद आता है वस्तु का चंद्रमा पे भार अपॉन वस्तु का पृथ्वी पे भार वन अपॉन सिक्स के बराबर होता है। जो हमारी ब्रेल लिपि होती है, जो लुई ब्रेल द्वारा बनाई गई थी नेत्रहीन लोगों के लिए, जो लोग देख नहीं सकते उनके लिए ब्रेल लिपि बनाई गई थी, छह बिंदुओं की बनी होती है, याद रखना। पेपर में क्वेश्चन आते हैं और मैंने आपको कराए हैं। जो भी मेरे साथ सेशन में नए जुड़े हैं वो एकदम अजीब मत सोचें कि यार ये एकदम से क्या हो रहा है। फ्रेंड्स पुराने मैं बहुत बारी रिपीट कर चुकी हूँ सिक्स के लिंक्स, आप लोग बस सुनते चलो, एक दो सेशंस लगाओ, आपको इस सिक्स के लिंक्स आपको भी याद हो जाएंगे बहुत ईजिली, ठीक है। चलो नेक्स्ट लिंक हमारे सिक्स का ब्रेल लिपि वाला हो गया। फ्रेंड्स आपने पश्मीना शॉल के बारे में सुना होगा, जो पश्मीना शॉल होती है वो छह स्वेटरों जितनी गर्म होती है और ढाई सौ घंटे पश्मीना शॉल को बनाने के लिए लगते हैं। पश्मीना शॉल कहाँ से है? लद्दाख से। लद्दाख की ट्राइब का नाम क्या है? चंगपा ट्राइब। ये ट्राइब के लोग अपने टेंट को क्या कहते हैं भैया? रेबो कहते हैं। और लद्दाख का हेमिस नेशनल पार्क लद्दाख में नेशनल पार्क है और लद्दाख एक कोल्ड डेजर्ट होता है। ये सारे जो सारे कनेक्शंस हैं वो थे छह से पश्मीना शॉल और लद्दाख के। लद्दाख में घर कैसे होते हैं ये लोग, ये बात आप मुझे लिखकर बताएं, शेल्टर चैप्टर को भी रिवाइज करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स जो अर्थक्वेक होता है उसे रिक्टर स्केल पर मापा जाता है। ये रिक्टर स्केल याद रखिए, अगर अर्थक्वेक की वैल्यू छह से ज्यादा होती है तो वो अर्थक्वेक हानिकारक होता है।
हमारी EVS में सिक्स थीम्स होती हैं, फिर से छह नंबर आ गया। हमारी EVS में दोस्तों सिक्स थीम्स होती हैं। सुनीता विलियम्स ने छह महीने से अधिक समय स्पेस में गुजारा था। आप ये भी याद रखिए, वो women origin second Indian origin की सेकंड विमेन एस्ट्रोनॉट हैं। पहली विमेन एस्ट्रोनॉट कौन है? Kalpana Chawla. Second women astronaut कौन है? सुनीता विलियम्स। याद रखना। एक और सिक्स से लिंक है फ्रेंड, जो हमारा टाइगर होता है, बाघ, जो एक समय पे 40 किलोग्राम मीट खा सकता है, उसकी आईसाइट सिक्स गुना ज्यादा तेज होती है एज कंपेयर टू ह्यूमंस रात के समय में। अब यहाँ मैंने 40 बोला तो जो स्लॉथ है मेरे दोस्तों 40 साल तक जीवित रह सकते हैं और स्लॉथ 17 आवर्स सोते हैं, 17 घंटे सोते हैं। एनिमल्स के बारे में डिस्कस करेंगे तो सभी एनिमल्स को भी डिस्कस करते हुए चलेंगे। ये थे हमारे छह से लिंक। और चलो अब देखेंगे न्यूमेरिकल ने हमारे लिए क्या कहा। वेरी गुड हिमाक्षी जी, शाबाश मेरे फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल सही लद्दाख के घर कैसे होते हैं बढ़िया डिस्कस किया। तो चलो क्वेश्चन में क्या था, वस्तु का चंद्रमा पर भार आपको 10 किलोग्राम दिया हुआ था, आपने यहाँ रखा 10, ठीक है। उसके बाद वस्तु का पृथ्वी पे भार हमसे पूछा है, is equals to one upon six कर दिया। जब हमने इसे सॉल्व करा तो हमारा आंसर आ गया कितना, 60 न्यूटन, ठीक है। I guess ये बात आप सभी को समझ आ गई कि 60 न्यूटन यहाँ से कैसे आया, 6 वहां मल्टीप्लाई हो गया, वस्तु का पृथ्वी पे भार यहाँ आ गया। अब फ्रेंड्स वेट हमेशा न्यूटन में मेजर किया जाता है, इसलिए 16 किलोग्राम करेक्ट नहीं था, 60 न्यूटन करेक्ट था। लेकिन मैं आपको एक सही बात बताऊं, ये न्यूमेरिकल में थोड़ी सी गड़बड़ी है, ठीक है। जो क्वेश्चन हमें एग्जाम में दिया गया उसमें थोड़ी सी गड़बड़ी है। यहाँ क्वेश्चन में मास दिया था आपको 10 केजीज, मानते हो? अगर यहाँ वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट दिया होता चंद्रमा पर तो 10 न्यूटन दिया होता, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में गड़बड़ी थी। सॉल्व तो क्वेश्चन ऐसे ही होगा, ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत दिया इन्होंने, यहाँ मास दिया। अगर आपको मास 10 केजी दिया है तो पहले हमें चंद्रमा पर वेट निकालना पड़ता आइडियली, अगर करेक्ट तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते। मास आपको 10 केजीज दे दिया, आप सभी को पता है वेट न्यूटन में होता है और ग्रेविटी लगती है, ठीक है, वेट के केस में तो वेट mg होता है। तो आप क्या करते, 10 को 9.8 से मल्टीप्लाई करते और 98 न्यूटन्स आता यहाँ पर। लेकिन इस 98 न्यूटन न्यूटन को अगर मैं यूज करती वेट के जगह पर तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में इन्होंने नहीं दिया हुआ था। तो इनके लिए ये मास इसका वेट ही है जो कि 10 केजीज है। तो आपने तभी यहाँ 10 सब्सटीट्यूट किया और क्वेश्चन को सॉल्व किया और 60 न्यूटन इसका करेक्ट आंसर आया। I hope आपको समझ आ गया होगा कि क्वेश्चन में हल्की सी गड़बड़ी क्यों है और मैं आपको क्या बात समझाने की कोशिश कर रही हूँ।
ठीक है, बिल्कुल फ्रेंड्स, इसमें जो है यहाँ न्यूटन आना चाहिए था, वेट आना चाहिए था और करेक्ट ऑप्शन उस हिसाब से नहीं दिया था, इसीलिए हम लोगों ने 10 किलोग्राम्स को अपनी तरफ से वेट मानते हुए फॉर्मूले में 10 को डाला, वेट ऑफ पृथ्वी निकालने के लिए 60 को मल्टीप्लाई किया और 60 न्यूटन्स को करेक्ट आंसर ले लिया। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। मैंने पहले भी ये क्वेश्चन आपको पढ़ाया है। ठीक है, ठीक है राजीव जी, फिर से समझेंगे। ठीक है, देखो क्वेश्चन में आपको क्या दिया था, weight of an object on the surface of earth हमसे पूछा था। डन, हमें पता है वस्तु का चंद्रमा पे भार अपॉन वस्तु का पृथ्वी पे भार वन अपॉन सिक्स के बराबर होता है। फॉर्मूले में डालेंगे, सॉल्व कर डालेंगे। उन्होंने मास दिया है आपको मून के सरफेस पर, द्रव्यमान दिया है आपको टेन केजीज, यहाँ वेट नहीं दिया, फॉर्मूले में तो भार डलता है, वेट डलता है हमें, लेकिन इसी को यहाँ पर 10 को वेट समझ के डाला और सॉल्व करा और 60 न्यूटन हमारा आंसर आ गया। बट आइडियली आपको यहाँ मास दिया है 10 किलोग्राम, भैया मास दिया है। अगर आपको मास 10 केजीज देते तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को लगा के 9.8 मीटर सेकंड, मीटर पर सेकंड स्क्वायर को लगा के जब हम वेट निकालते वस्तु का चंद्रमा पर, मास दिया है, वेट तक हम पहुंचते तो हम एम जी करते 10 इंटू नाइन पॉइंट एट करते तो 98 न्यूटन आता आइडियली, जो करेक्ट है क्वेश्चन को करने का तरीका। लेकिन अगर आप 98 न्यूटन को यहाँ पे सब्सटीट्यूट करते तो जो ऑप्शन में आंसर दिए हैं वो सही नहीं आते। एग्जामिनर की गलती क्या थी, यहाँ मास की जगह वेट लिखकर 10 केजी की जगह 10 न्यूटन देना चाहिए था और तब हमारा 60 न्यूटन करेक्ट आंसर आ जाता, जो उन्होंने करेक्ट आंसर बोला और उनके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर है। लेकिन चक्कर क्या है, यहाँ मास दिया है, आप सभी को पता है वेट तो न्यूटन में होता है, तो मुझे इस मास को न्यूटन में चेंज करना पड़ता तभी मैं न्यूमेरिकल को सॉल्व करती, तो उसके हिसाब से 98 न्यूटन आता जैसे मैंने आपको यहाँ करके दिखाया। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में करेक्ट आंसर मैच नहीं होता, इसीलिए इन्होंने इस मास को ही वेट लेते हुए यहाँ पर 10 को सब्सटीट्यूट किया और करेक्ट आंसर बता दिया। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा कि क्वेश्चन में हल्की सी मिस्टेक क्यों है। ठीक है फ्रेंड, 60 केजी नहीं होगा, हमेशा याद रखिएगा जो वेट है उसको न्यूटन में नाप, वेट जो है उसके यूनिट्स न्यूटन होते हैं, ये बात ध्यान में रखिएगा। ये मैंने आपको कराया है। तो चलो फ्रेंड्स, आई होप समझ आ गया, मैंने दोबारा भी समझा दिया आपको। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Select the following a set of festival celebrated on full moon day. पूरे चंद्रमा के जो फुल मून डे होता है उसमें कौन से फेस्टिवलों को मनाया जाता है? होली, महाशिवरात्रि, बुद्ध जयंती, होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक बर्थडे, दिवाली, महाशिवरात्रि, गुरु नानक का बर्थडे, या दिवाली, गुरु नानक बर्थडे, रक्षाबंधन।
बिल्कुल वेट का यूनिट भी न्यूटन ही है फ्रेंड्स, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का, ये क्वेश्चन ऐसे ही होगा। राजीव भूषण लसर जी, अंकुर सर की क्लास नहीं होगी, ठीक है। वीडी सर आप लोगों को मैथ्स कराएंगे जो फ्राइडे को क्लास लेंगे, ठीक है। आपको स्केड्यूल में शेयर कर दिया जाएगा, नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल मिल जाएगी। अंकुर सर की क्लास अब हमारे सेशन यहाँ नहीं होगी, वीडी सर हैं जो मैथ्स की क्लास को लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर टू है। होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक बर्थडे जो है फुल मून डे पर सेलिब्रेट किया जाता है। बेसिक्स ऑफ फिजिक्स से एक और क्वेश्चन, मून चंद्रमा के ऊपर देखेंगे फ्रेंड्स, ये फेस्टिवल है जो फुल मून डे पे मनाए जाते हैं, पूर्णिमा के दिन मनाए जाते हैं। आपको इन फेस्टिवल्स को याद रखना है। एक बार ही आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, क्या पता दोबारा रिपीट हो जाए। गुरु नानक जयंती, ठीक है, होली, रक्षाबंधन और बुद्ध जयंती, ये चार फेस्टिवल हैं जो आप लोगों के फुल मून डे पर बनाए जाते हैं, ठीक है। मैथ्स पेडागॉजी के लिए फ्रेंड्स टेंशन मत लो, मैं डिस्कस करूंगी। अली अहमद जी, फिक्र नहीं करने का, वैलिडिटी सभी की थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पहले बढ़ेगी, थर्टी फर्स्ट जैन तक की जाएगी, आप भरोसा रखें, टेंशन मत लें। यही इशू के बारे में आज मैंने डिस्कस भी किया है अपनी सपोर्ट टीम के साथ और वैलिडिटी इंक्रीज होने का प्रोसेस शुरू कर दिया गया है। फिक्र मत करो, सभी की बढ़ाएंगे, ठीक है। ठीक है कपिल देव जी, टाइम टेबल डाल देंगे। तो चलो फ्रेंड्स आगे बढ़ो। Next, weight of an object on moon, किसी भी वस्तु का चंद्रमा पर भार देखेंगे, weight of an object on moon upon weight of an object on earth one upon six के बराबर होता है। ये फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा, इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, आपके सामने मैंने कराया। नेक्स्ट, डेंसिटी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था फ्रेंड्स। डेंसिटी क्या होता है? मास अपॉन वॉल्यूम, जो आपका घनत्व है वो द्रव्यमान अपॉन वॉल्यूम होता है। इसका मात्रक, इसकी यूनिट होते हैं किलोग्राम पर सेंटी क्यूबिक मीटर, ठीक है, kilogram per cubic metre, kilogram centimetre cube. तो आपको ये ध्यान में रखना है डेंसिटी के बारे में भी, इससे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन एनिमल टॉपिक से, फटाफट बताएं तो जल्दी से चलो एनिमल में आए हुए इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को सभी को रिवाइज करते हैं। एनिमल में बहुत कुछ है रिवाइज करने को, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फटाफट से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Which of the following bird make its nest among the thorns of cactus plant? Cactus plant की थॉर्न में कौन सी ऐसी बर्ड है, ऐसा पक्षी है जो अपना घोंसला बनाता है? सभी की बढ़ेगी फ्रेंड्स, टेंशन मत लो, ठीक है।
तो चलिए शाबाश, almost correct. Answer number three dove इसका करेक्ट आंसर है। वेरी गुड फ्रेंड्स। अब बर्ड्स के बारे में बात हुई, कैक्टस की, जो कैक्टस में कौन घर बनाता है, डव बनाती है। बर्ड्स के बारे में बात हुई तो सारी बर्ड्स को रिवाइज करेंगे, ध्यान से रिवाइज करो। आज ही सेशन में बर्ड्स को रिवाइज और याद करके जाओ ताकि बार बार बर्ड्स के ऊपर दिमाग हमें ना खराब करना पड़े। ठीक है, आ जाओ फ्रेंड्स। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल पेपर में पूछते हैं, बर्ड्स की जो आई है वो फिक्स्ड होती है, फिक्स्ड होती है आई पोजीशन, यहाँ पर एक आंख है, दूसरी तरफ एक आंख है, इसीलिए जो बर्ड्स है ऑफेंटली अपनी गर्दन को इधर उधर घुमाते रहते हैं। पेपर में क्वेश्चन आता है रीजन क्या है कि बर्ड अपनी गर्दन को ऑफेंटली बार बार घुमाते हैं, ध्यान में रखना क्योंकि उनकी जो आई है वो आई पोजीशन फिक्स्ड है। अगली बात, सारी बर्ड्स में से फ्रेंड्स जो आउल है, उल्लू है, वो मैक्सिमम अपनी गर्दन को 360 डिग्री तक रोटेट कर सकता है, ऑलमोस्ट 360 डिग्री तक रोटेट करता है आउल। ये भी आपको ध्यान में रखना है, पेपर में क्वेश्चन पूछते हैं। अगला इंपॉर्टेंट सवाल, मैना जो होती है मेरे फ्रेंड्स वो अपनी गर्दन को बैक फोर्थ एक जर्क से, एक झटके से हिलाती है, तो मैना के बारे में भी आपको याद रखना है, ये अपनी गर्दन को बैक फोर्थ एक झटके से हिलाती है मैना। एग्जाम में क्वेश्चन आता है ऐसी कौन सी बर्ड है जो झटके से अपनी गर्दन को हिलाती है, ठीक है, बैक फोर्थ, तो आपको याद रखना होगा मैना इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, आगे फ्रेंड्स बर्ड्स के बारे में आपको पता है फोर चेम्बर्ड हार्ट होते हैं, ये अपने लंग से ब्रीथ करती हैं जैसे सारे के सारे रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस करते हैं, ये सब बातें आपको पता है। ये एग्स देती हैं, अंडे देती हैं। अब डिफरेंट डिफरेंट बर्ड्स की डिफरेंट डिफरेंट नेस्ट कैसे होते हैं इनके बारे में हम लोग देखेंगे। ठीक है, सबसे पहले मेरे दोस्तों बुलबुल की बात करेंगे। बुलबुल क्या करती है, बुशेस को इकट्ठा करती है, ड्राई ग्रास और हेजेस को इकट्ठा करती है और अपने घोंसले को बनाती है। थोड़ा सा सभी बर्ड्स के नेस्ट के बारे में आपको ध्यान में होना चाहिए क्योंकि इससे क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स तो नेक्स्ट आता है हमारा रॉबिन। जो रॉबिन होती है फ्रेंड्स वो कैसे बनाती है, सॉफ्ट ट्विग, रूट हो गए, वूल हो गए, कॉटन हो गए, घास हो गए, इनसे अपने घोंसले को बनाती है किलचिड़ी। इनका घोंसला बहुत ज्यादा सॉफ्ट होता है नेचर में। सवाल आ जाए किसका घोंसला सबसे ज्यादा नेचर में सॉफ्ट है, आप बोलोगे रॉबिन का, किलचिड़ी का। नेक्स्ट क्रो के बारे में देखेंगे फ्रेंड्स। क्रो अपना नेस्ट कैसे बनाता है, वायर को, वुड को, घास को और घास ट्विग्स को यूज करते हुए बहुत ऊंचाई पे, ट्री पर, बहुत ऊंचाई पर अपना घोंसला क्रो बनाते हैं, कौवे बनाते हैं, ये भी याद में रखिएगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज कोयल के बारे में, ठीक है, कोयल के बारे में और कुकू के बारे में एक और इंपॉर्टेंट चीज बात है फ्रेंड्स, कोयल कभी भी अपना घोंसला नहीं बनाती। घोंसला नहीं बनाती तो अंडा कहाँ देती है? कोयल क्या करती है, जो क्रो होता है, कौआ होता है, उसके घोंसले में अपने अंडे चुपके से दे देती है। अब कौआ सोचता है वो मेरे ही अंडा है, ठीक है, तो कौआ उसके अंडे को भी हैच करने में, उसका सफूटन करने में मदद करता है। ये भी ध्यान में रखना, कोयल से रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है। डव जो होती है वो अपना जो नेस्ट है मेरे friends, thorns of cactus plant में या फिर मेहंदी है जिसमें बनाती है, कैक्टस के कांटे हो गए, मेहंदी के मेड़, उनके बीच में अपना घोंसला कौन बनाती है? डव फाख्ता, जो सवाल अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया, आपके एग्जाम में आया हुआ था। बर्ड से क्वेश्चन बहुत सारे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स मेरा, जो स्पैरो है वो आप कहीं भी देख सकते हो स्पैरो को अपने घरों के आसपास। गौरैया जो है फ्रेंड्स वो कहीं पर भी हमारे घरों के आसपास है। अब ये नेस्ट कहाँ बनाता है? कबर्ड के ऊपर हो गया, मिरर के पीछे हो गया, कहीं पर भी अपने नेस्ट को ये लोग बना लेते हैं। पिजन्स अपना नेस्ट कहाँ पे बनाते हैं? सेम कबूतर भी स्पैरो गौरैया की तरह अपने नेस्ट को कहीं पर भी बना सकते हैं। ठीक है, I hope मेरे फ्रेंड्स ये सबको क्लियर हो गया होगा। देखो फ्रेंड्स, आप लोग मुझसे हमेशा पूछते हो कि मैम क्या ये पेपर वन के लिए है, पेपर टू के लिए है। जब भी EVS लिखा हो थंबनेल पे मेरे दोस्तों, वो पेपर वन होता है, पेपर टू साइंस होता है, पेपर वन EVS होता है। जब भी EVS लिखा होगा वो पेपर वन होगा, जब भी साइंस लिखा होगा वो पेपर टू होगा। ये इन दोनों के बीच में फर्क है, आप कंफ्यूज मत होया करो। EVS की क्लास ज्वाइन करके आप लोग पूछते हो कि मैम ये साइंस के लिए EVS, friend science paper two है, EVS paper one है। तो चलो नेक्स्ट आगे बारबेट और कॉपर स्मिथ की बात करेंगे फ्रेंड्स। ये क्या करते हैं, ये जो ट्री है उसके अंदर एक होल बनाते हैं और इसके अंदर अपने जो, अ, अंडे हैं या अपना नेस्ट है, अपना घोंसला है बनाते हैं। टेलर बर्ड की बात करें, दर्जन चिड़िया, हमें नाम से ही पता चल रहा है जो दर्जन चिड़िया है वो दो पत्तों को स्टिच करती है, सीती है और बुशेस के ऊपर इस प्रकार रख के अपना घोंसला बनाती है। सनबर्ड जो होती है मेरे दोस्तों वो इस प्रकार लटकता हुआ घोंसला होता है उसका, ये हैंग करता है घोंसला और सनबर्ड अपना घोंसला इस प्रकार बनाती है। ब्रांचेस हो गए, स्मॉल ट्री बुशेस पे जो भी उन्हें चीजें मिलती हैं, ठीक है, हेयर हो गए, ग्रास हो गए, थिन ट्विग्स हो गए, कपास हो गया, ऊन हो गई, उनको यूज करते हुए ऐसे लटकता हुआ अपना घोंसला बनाती हैं शक्कर कोरा सनबर्ड। आपको ये भी याद में रखना है क्योंकि एग्जाम में क्या पता आपसे पूछ लिया जाए। ठीक है, नेक्स्ट सवाल फ्रेंड्स जल्दी बताओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। एक बर्ड्स के ऊपर जो क्वेश्चन आया उससे मैंने आपको सारा कुछ रिवाइज करा दिया, अब मुझे बताओ कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपके अकॉर्डिंग क्या होगा।
फ्रेंड्स टेंशन मतलब जो भी आपकी आ, आ, वो है कि मैम ये टॉपिक करा दो, ये टॉपिक करा दो, कोशिश पूरी रहेगी कि जल्दी से जल्दी सभी की डिमांड पूरी की जाए। बहुत सारी डिमांड्स हैं फ्रेंड्स, थोड़ा सा वेट करें, मैं कोशिश करूंगी कि जल्दी आप जो भी टॉपिक कह रहे हैं वो टॉपिक आप लोगों को करा दिए जाएं, प्रोवाइड करा दिए जाए। तो चलो करेक्ट आंसर आ गया है। Which one of the following can be find its female partner many kilometres away just by her smell? इसका correct answer option number one silk worm है। ठीक है, कि ऐसा कौन सा है जो अपने फीमेल पार्टनर को, ठीक है, उसकी गंध से, अपने मादा साथी को उसकी गंध से ही पहचान लेता है। तो रेशम के जो कीड़े हैं, सिल्क वर्म है, इसका करेक्ट आंसर है। अच्छा फ्रेंड्स, मुझे एक बात कमेंट सेक्शन में ये लिख के बताओ कि इस प्रकार रिवीजन क्या आपको सही लग रही है कि दो तीन टॉपिक्स, जैसे तीन टॉपिक्स उठाए गए, अब नेक्स्ट टाइम जो भी तीन टॉपिक्स उठाए जाएंगे या दो टॉपिक्स, ठीक है, आप लोग उन दो टॉपिक्स को आओ इस ये सोच के कि इन दो टॉपिक्स से रिलेटेड मैं सारे क्वेश्चन को यहाँ सॉल्व करूँ, कॉन्सेप्ट भी बनाऊँ और जाकर भी प्रीवियस ईयर पेपर में से क्वेश्चन जो भी इन टॉपिक्स हैं उसको छांटूं और ये दो टॉपिक्स खत्म हो जाएं। अगर आपको ये मेथड अच्छा लग रहा है तो बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, आगे भी इसको कंटिन्यू किया जाएगा। ठीक है, तो मुझे एक बारी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। अब फ्रेंड्स इंसेक्ट्स, कीड़ों के बारे में बात करेंगे। एंट्स जो है फ्रेंड्स वो रिकॉग्नाइज करती हैं अपने ग्रुप को स्पेशल काइंड ऑफ ओडर से। ठीक है, एक स्पेशल काइंड ऑफ गंध है जो एक टाइप का ग्रुप, एक टाइप का समूह छोड़ता है और चींटियां वहां से रिकॉग्नाइज करती हैं अपने ग्रुप को, ध्यान में रखना। कुछ इंसेक्ट्स भी ऐसी होती हैं फ्रेंड्स जो अट्रैक्ट होती हैं अपने मेट की तरफ, अपने साथी की तरफ, उसकी स्मेल से, उसकी गंध से। इसका एग्जाम्पल सिल्क वर्म है। अब ये सिल्क वर्म रेशम के कीट के ऊपर क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया था। एंट्स को भी ध्यान रखना, एंट्स का भी यही तरीका है, सिल्क वर्म का भी यही तरीका है, तो ध्यान में रखना मेरे फ्रेंड्स ये बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। Thank you so much Neha ji. ठीक है, तो चलो फ्रेंड्स वेरी गुड। अगर आपको ये मेथड पसंद है तो इस मेथड को कंटिन्यू करेंगे। कभी दो टॉपिक्स रिवाइज कर लेंगे, कभी तीन कर लेंगे, ठीक है, कभी हो सकता है कि मैं एक ही रिवाइज करूं, अगर मुझे लगे कि बहुत बड़ा टॉपिक है तो उस टॉपिक से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स प्लस सिर्फ उसी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने सेशन में आएंगे। इस तरीके से तैयार होके आइएगा कि आज मैं इस टॉपिक को करूंगा। लेकिन एक और बात, सिर्फ सेम ही टॉपिक होगा ऐसी गारंटी नहीं है फ्रेंड्स। आपको पता है लिंक विंक बन के इधर उधर तो पूरी EVS में हम लोग घूमते ही रहेंगे हमेशा। तो an egret sits on a buffalo because, जो बगुला पक्षी पर, ठीक है, बैठता है क्यों? बगुला भैंस पर बैठता है, बगुला पक्षी जो है वो भैंस पर क्यों बैठता है फ्रेंड्स, इसका रीजन बताइए।
कोई बात नहीं तमन्ना जी, जिसका Basic Concepts Of Physics strong नहीं है, मैं एक बारी फिर से इसको पढ़ा दूंगी। ऐसा आप टेंशन मत लो फ्रेंड्स, आप ही के लिए हैं। आप जो बोलोगे टॉपिक करा दो, वो टॉपिक करा दिया जाएगा, because तैयारी आपको करनी है, तैयारी मुझे आपको करानी है, तो मुझे आपके अकॉर्डिंग ही चलना है, ठीक है। जैसे आप बोलोगे कर लेंगे। ट्रेन जर्नी फ्रेंड्स मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ एक बारी, मैप एंड डायरेक्शन भी अलग से करा चुकी हूँ, लेकिन आपकी रिक्वेस्ट पे कल फिर से उस पे सेशन आ रहा है, प्लीज लाइव जुड़ जाना उस सेशन पे, आप ही के लिए वो सेशन को दोबारा मैं लेके आ रही हूँ। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 4 है। जो इग्रेट एंड बफलो है उनमें सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, संजीवी संबंध होता है, ध्यान में रखिए। अब इसके बारे में थोड़ा ध्यान से भी पढ़ेंगे फ्रेंड्स। इग्रेट बर्ड जो होती है, बगुला पक्षी, वो भैंस के पीठ पर बैठती है क्योंकि उनमें सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, संजीवी संबंध होता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। इग्रेट बर्ड क्या करती है, बफलो की बैक पे जो होते हैं पैरासाइट्स होते हैं फ्रेंड्स, परजीवी होते हैं बफलो की बैक पे। इग्रेट बर्ड उन परजीवियों को खा लेती है, ठीक है। इग्रेट बर्ड क्या करती है, इन परजीवियों को खा लेती है, तो ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप इनमें होता है। अब सवाल, ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप क्या है? एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप ऐसा रिलेशनशिप है जिसमें दो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, एक दूसरे के साथ रहते हैं, एक मे बी या तो इसलिए कि एक दूसरे को फायदा दे और दूसरा पहले को फायदा दे, या फिर इसलिए कि सिर्फ एक ही एक का फायदा कर रहा हो। तो इस प्रकार जब दो ऑर्गेनिज्म एक साथ रहेंगे तो उसे सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, सजीवी संबंध कहा जाएगा। सवाल अगर आ जाए बगुला पक्षी भैंस की पीठ पर क्यों बैठती है, क्योंकि उनमें सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, ध्यान में रखना, ठीक है। चलो very good friends, next question, the different pattern on skin of animals are. ये क्वेश्चन भी आपके CTET एग्जाम में से उठाया गया है। डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न होता है एनिमल्स की स्किन पर, ऐसा क्यों होता है? An indication of their physical strength, इससे उनकी फिजिकल स्ट्रेंथ की इंडिकेशन मिलती है। Due to the reflected light, कि भैया लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है, प्रतिबिंबित हो रही है लाइट, प्रकाश, इस वजह से। Due to hair on their skin, कि उनकी स्किन पे हेयर होते हैं, बाल होते हैं, इस वजह से ऐसा होता है। या due to weather conditions in which they live, या फिर जो वेदर, वेदर कंडीशंस हैं जिनमें वो जी रहे हैं उस वजह से ऐसा होता है। बिल्कुल, अ, पिंकी जी, डेंसिटी वाले क्वेश्चन से भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, उसको भी करना है, हमें छोड़ना नहीं है। एक नॉर्मल सा क्वेश्चन है, नॉर्मल सा न्यूमेरिकल है।
शिवम सक्सेना जी, देखो EVS के लिए तो मेरी डिफरेंट पेडागॉजी डिफरेंट प्लेलिस्ट बनी है। अच्छा साइंस के लिए मैं मानती हूँ कि मैंने खुद यूट्यूब पे जाके चेक किया जब आप लोगों ने मुझे बोला कि मैम प्लेलिस्ट में ऐड नहीं होती। फ्रेंड्स आप लोग क्या करना, साइंस की प्लेलिस्ट के लिए वहां पर एक प्लेलिस्ट पड़ी है जिसमें जनरल साइंस KVS NVS D triple S भी लिखा है। उस प्लेलिस्ट पे अगर आप क्लिक करें तो वहां पर ऊपर की चार पांच वीडियोस हैं, उसके बाद नीचे मेरी सारी वीडियो साइंस की प्रेजेंट है। तो आप उस पर जाइए, जनरल साइंस जिसमें लिखा है NVS KVS, उस प्लेलिस्ट में मेरी सारे के सारे साइंस के सेशंस प्रेजेंट हैं। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है friends, due to hair on their skin. जो एनिमल्स होते हैं उनकी स्किन पर बाल होते हैं जिसकी वजह से डिफरेंट डिफरेंट स्किन के पैटर्न होते हैं। ये याद में रखिए, ध्यान में रखिए, आपकी एनसीईआरटी में ये बात दी हुई है जिससे रिलेटेड क्वेश्चन उन्होंने आपसे पूछा। Next question friends, select the true statement from the following. अब इसमें से ट्रू स्टेटमेंट को आप लोगों को चुनना है। एलिफेंट के बारे में क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन सॉल्व करें, फिर सभी के सभी एनिमल्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे सेशन में, कौन सा एनिमल क्या है, किसकी क्या विशेषता है, कौन किस प्रकार है। राजीव हुसैन जी बिल्कुल, अंकुर सर अब एडुटैप के साथ नहीं है। हाँ, डेंसिटी वाले से भी न्यूमेरिकल आ जाता है फ्रेंड्स, वो भी हम लोग देखेंगे, मैं आपको प्रैक्टिस करा दूंगी, खुद से ही क्वेश्चन बनाकर भी प्रैक्टिस करा दूंगी, आप टेंशन मत लो। जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। Select the true statement from the following. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? Elephant love to play with muddy water as it keeps their skin cool. हाथियों को मडी वाटर में खेलना बहुत पसंद है क्योंकि उनकी स्किन को कूल रखते हैं। Most elephant like to take rest and sleep nearly ten hours a day. बहुत सारे ऐसे एलिफेंट हैं जिन्होंने रेस्ट करना फ्रेंड्स बहुत पसंद है, किसको नहीं पसंद, आपको भी है, मुझे भी है। और जो हाथी है वो दस घंटे एक दिन में बिंदास सोते हैं। A three month old elephant weighs about 200 kgs. तीन महीने का ओल्ड एलिफेंट जो होता है फ्रेंड्स 200 किलोग्राम का होता है। Most adult elephant eat about 100 kilogram of leaf twig in one day. बहुत सारे एडल्ट एलिफेंट ऐसे हैं जो 100 किलोग्राम ऑफ लीफ ट्विग को एक ही दिन में खा जाते हैं। जल्दी से बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। Thank you so much Shivam Saxena ji. ठीक है, जल्दी बता दो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स सेशन में लाइव जुड़ने का। प्लीज सेशन में लाइव आया करो, सेशन देखने जरूर आ रहा आया करो। आपके लिए सेशन है, आपके अकॉर्डिंग सेशन है, जो टॉपिक आप बोलते हो वो मैं कराती हूँ। मेरे को ये है, मेरी तरफ से फ्रेंड्स बेस्ट कोशिश रहेगी कि आपको बहुत अच्छी एग्जाम की तैयारी कराई जाए।
आप लोगों को बस इतना करो कि प्रीवियस ईयर को खोल के बैठो EVS के क्वेश्चंस को रीड करके देखो कि क्या आपको आते हैं, क्या आपको नहीं आते। प्रीवियस ईयर देख के आपको पता चल जाएगा कि EVS में या किसी भी सब्जेक्ट में आपका कॉन्फिडेंस लेवल कितना है, कौन सा सब्जेक्ट में आप कितने पानी में हैं, वहां से आप जज कर सकते हैं कौन से सब्जेक्ट पे कितनी मेहनत करनी है। और जहां तक EVS मैंने आपको पढ़ाई है, मैं दावे के साथ बोल सकती हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों को बिना रिविजन के पेपर में चले जाओगे। इतना हम बढ़िया तरीके से कर चुके हैं। जो क्लास लगाते हैं बाद में भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ क्लास लगानी इंपॉर्टेंट है, उसी में सब कुछ हो जाता है, एक्स्ट्रा मेहनत की जरूरत नहीं है। Very good friends, option number 3 ही इसका करेक्ट आंसर है। एलिफेंट जो मिट्टी एंड मडी वाटर के साथ खेलना पसंद करते हैं, बिल्कुल सही बात। एलिफेंट रेस्ट करते हैं 10 आवर्स नहीं मेरे दोस्तों, 2 टू 4 आवर्स एलिफेंट सोते हैं। भैया 10 आवर वाली बात गलत थी, ठीक है। थ्री, थ्री मंथ्स ओल्ड एलिफेंट जो होता है 200 किलोग्राम उसका वेट होता है, सही बात। और एलिफेंट जो होते हैं एक समय पे फ्रेंड्स 100 किलोग्राम ऑफ लीफ ट्विग खा जाते हैं एक दिन में, ये भी सही बात थी। तो चलो सभी एनिमल्स को डिस्कस करेंगे, आपको जो भी एनिमल्स आते हैं लिखना शुरू करो। मैं बोलती चलती हूँ, आप सुनते चलो और साथ साथ जो आपको आता है लिखते चलो। ये एनिमल्स के इस पार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज्यादा पेपर में पूछते हैं, बर्ड से बहुत ज्यादा क्वेश्चन, अ, पेपर में आपके पूछे जाते हैं। चलो मैं शुरू करती हूँ फ्रेंड्स। जो रेप्टाइल्स है such as snake hear from the vibration coming out of the surface of the land. आप सभी को पता है जो आपके सांप होते हैं, ठीक है, उनके एक्सटर्नल कान नहीं होते, वो क्या करते हैं, वाइब्रेशन जो कंपन होता है ग्राउंड का, जमीन का, उसको महसूस करते हैं और सुनते हैं। उन्हें पता चल जाता है अच्छा वाइब्रेशन हो रही है अर्थ की, तो उस वाइब्रेशन को वो अवशोषित करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं और उन्हें पता चल जाता है ठीक है अब कोई खतरा है या फिर कोई प्रे है उनका आसपास। स्नेक के दो हॉलो टीथ होते हैं मेरे दोस्तों, दो नुकीले दांत होते हैं ये, जिन्हें फन कहा जाता है। याद रखना, कभी कभार क्वेश्चन में आ जाता है चार नुकीले दांत होते हैं और वो ऑप्शन स्ट्रेट अवे रॉन्ग हो जाता है क्योंकि दो होते हैं, दो होते हैं, याद रखना। मेडिसिन जो होती है फ्रेंड्स स्नेक बाइट की, वो कैसे बनती है, ठीक है, अगर किसी व्यक्ति को स्नेक काट लेता है तो सांप के पॉइजन से, सांप के जहर से ही उसकी दवा बनाई जाती है। चार टाइप ऑफ स्नेक हमारी कंट्री में पॉइजनस हैं, फटाफट से लिख के बताओ वो पॉइजनस स्नेक कौन से हैं, ठीक है, शाबाश। वो पॉइजनस स्नेक हैं कोबरा, कैरियत, रसल वाइपर और सॉ स्केल वाइपर। ये हमें याद में रखना है, हमेशा याद रखिएगा फ्रेंड्स, इससे सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है। और शाबाश फ्रेंड्स, क्लास लगाने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जो लोग लिख रहे हैं हम क्लास लगाते हैं, फिर भी एक बार प्रीवियस ईयर को खोल के देखो और देखो आपका कॉन्फिडेंस लेवल कितना है, क्या आपको चीजें तब याद आ रही हैं।
ठीक है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, बी कीपिंग, मधुमक्खी के बारे में बात कर लेते हैं। अगर सांप के बारे में बात की, अब बी कीपिंग मधुमक्खी पालन से मुझे बहुत कुछ याद आता है। सबसे पहली बात फ्रेंड्स, जो हनी बीज होती हैं लीची फ्लावर की तरफ अट्रैक्ट होती हैं। कौन सा बेस्ट मंथ है हनी बी के लिए, ठीक है, अंडे देने का, वो है अक्टूबर टू दिसंबर, और यही बेस्ट टाइम है जब बी कीपिंग को स्टार्ट किया जाता है। रानी मधुमक्खी अंडे देती है, कार्यकर्ता मधुमक्खी रस का संग्रहण करती है, और जो बी हाइव होता है, छत्ता होता है, उसमें कार्यकर्ता मधुमक्खियां होती हैं, तभी रस का संग्रहण होता है। अब रस नेक्टर को कलेक्ट करेंगी तभी तो वहां से हनी बनेगा, तो उनका बहुत मेजर इंपॉर्टेंट रोल होता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब I hope ये बात आप सबको क्लियर हो गई हनी बी के बारे में। एक और बात हमेशा याद रखनी है कि इसके, इसको एपीकल्चर कहा जाता है, बी कीपिंग को, जो मधुमक्खी पालन कृषि है उसे एपीकल्चर कहा जाता है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। बी कीपिंग बिहार राज्य से फेमस है, बिहार बहुत इंपॉर्टेंट है। मधुबनी पेंटिंग्स बिहार से है, लीची बिहार का फेवरेट फ्रूट है, लिट्टी चोखा बिहार का फेवरेट फ्रूट है, ठीक है। I hope ये सब आपको याद है। और वाल्मीकि नेशनल पार्क बिहार का नेशनल पार्क है जो इंडिया और नेपाल के बॉर्डर पर प्रेजेंट है। और कुछ भी बिहार से रिलेटेड आपको याद आए जल्दी से मुझे बताओ। मैथिली बिहार की लैंग्वेज है फ्रेंड्स, क्या पता मैंने कुछ मिस किया हो, फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो कि मैम ये वाला पॉइंट तो आप भूल ही गए, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, एलिफेंट हाथी के बारे में देखेंगे जिससे रिलेटेड हमारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया। वेरी गुड, छठ पूजा आशिफ कमल जी जो बिहार की फेस्टिवल है, एक्सीलेंट फ्रेंड्स। नेक्स्ट एलिफेंट के बारे में देखो, हाथी हर्बीवोरस होते हैं क्योंकि हाथी शाकाहारी होते हैं भैया, पत्तियां वत्तियां खाते हैं। एलिफेंट जो है उनके अपने कानों से अपनी बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं, फ्लैप कर लेते हैं अपने कानों पे। फीमेल्स जो होती है फ्रेंड्स वो लीडर होती हैं ग्रुप की, ठीक है। फीमेल्स जो है एक ग्रुप में, एक समूह में रहती हैं। जो ओल्डेस्ट फीमेल होती है, सबसे बूढ़ी जो फीमेल है, लीडर होती है उस ग्रुप की। नर हाथी जो होते हैं वो झुंड को 14 से 15 साल के जब हो जाते हैं छोड़कर चले जाते हैं। एलिफेंट 7.5 लीटर ऑफ पानी एक टाइम पर पी सकते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पार्ट जिसे क्वेश्चन आता है, एक elephant 100 kilogram of leaf twig एक दिन में खा जाता है फ्रेंड, 100 किलोग्राम पत्तियां एक दिन में पेल जाते हैं हाथी, ठीक है। जो हाथी टू टू फोर आवर्स होते हैं, सवाल में क्या था कि भैया हाथी 10 घंटे सोते हैं, ऐसा नहीं है, हाथी सिर्फ 2 से 4 आवर्स तक सोते हैं एक दिन में। एलिफेंट्स जो है फ्रेंड्स उन्हें मड और वाटर में खेलना बहुत पसंद है। जैसे यहाँ पे देखो ये मिट्टी में बहुत इंजॉय कर रहा है, मिट्टी और पानी में खेलना पसंद है क्योंकि ये इनकी स्किन को कूल रखने में मदद करता है, स्किन को कूल करते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स टाइगर, बाघ के बारे में बात करेंगे। आप सभी लोग नीचे साथ साथ कमेंट सेक्शन में लिखते चलो।
ठीक है, ताकि आपका भी रिवाइज होता जाए सब कुछ। ठीक है, लिखते चलो फ्रेंड्स, एक कान से मेरा सुनते चलो, आप लिखते चलो, लिखते चलोगे तो याद होता जाएगा। टाइगर बाघ के बारे में बात करेंगे तो tiger friends 40 kilogram of meat एक समय में खा लेते हैं, इतनी तगड़ी इनकी डाइट है। ठीक है, 6 टाइम ज्यादा इनकी देखने की कैपेसिटी होती है एज कंपेयर टू हम ह्यूमंस के रात के समय में, ये भी ध्यान में रखना। अब इनके कान बहुत तेज है फ्रेंड्स, क्या तेज हैं? कान बहुत तेज हैं। कैसे? इनके ईयर्स तेज हैं कि भैया अगर पत्तों की सरसराहट है, हवा से पत्ते हिल रहे हैं, इन्हें वो भी पता चल जाता है, और कोई जानवर चल रहा है इन्हें वो भी पता चल जाता है। तो ये बहुत ज्यादा तेज होते हैं, इनके कान बहुत तेज होते हैं। और टाइगर बहुत मोस्ट अलर्ट एनिमल है, ये भी बात हमें ध्यान में रखने का है। फिर आते हैं स्लॉथ के ऊपर। स्लॉथ एक मैमल है जो बियर की तरह नजर आता है फ्रेंड्स, ये ध्यान में रखिए, भालू की तरह स्लॉथ दिखता है। ये सब मैंने आपको पढ़ाया है, आप बस साथ साथ लिखते चलो। जो लोग नए हैं, पहली बारी सेशन में जुड़े हैं, वो जस्ट सुनते चलो, 2-3 सेशन लगाओ, 3-4 सेशन के बाद आपको ये सब कुछ मुजुबानी खुद से याद हो जाएगा। मैं इतनी तेजी से बोल नहीं पाऊंगी जितनी तेजी से आप कमेंट सेक्शन में लिख लोगे, गारंटी है। ठीक है, ये एक नॉक्टर्नल एनिमल है जो 17 आवर्स सोते हैं फ्रेंड्स, याद रखिएगा, पेड़ पे इस प्रकार लटक कर सोते हैं, 17 घंटे सोते हैं, याद रखना। इससे एक क्वेश्चन भी आपको दिखाऊंगी अभी थोड़ी देर में। ठीक है, स्लॉथ क्या करते हैं, जिस पेड़ पर रहते हैं उसी पेड़ की पत्तियों को खाते हैं। स्लॉथ 40 इयर्स तक जीवित रहते हैं और आठ पे, आठ पेड़ों के आर पार घूमते हैं। मतलब एक पेड़ पे रह लिए, लटक वटक लिए, ठीक है, वीक में एक बार नीचे आ गए, कुछ टाइम बाद वो पेड़ छोड़ के दूसरे पेड़ के ऊपर चले गए। तो स्लॉथ ऐसे करते हैं। अब यहाँ 40 इयर्स लिखा है, स्लॉथ 40 साल तक जीवित रहते हैं। यहाँ से एक कनेक्शन बनाओ, अभी पढ़ के आए कि टाइगर एक समय में 40 किलोग्राम ऑफ मीट खा जाता है, ऐसे आपको लिंक करना है। टाइगर के बारे में मैंने पढ़ाया कि 6 टाइम ज्यादा आईसाइट तेज है टाइगर की ह्यूमंस के कंपैरेटिव। अच्छा, 6 से फिर बहुत सारे लिंक्स हमने पढ़े थे, है ना, आप वो भी रिवाइज कर सकते हो फ्रेंड सेशन में। नेक्स्ट जिराफ की बात करेंगे मेरे फ्रेंड्स। जिराफ टॉलेस्ट मैमल है अर्थ पर, ठीक है, और ये 5 मीटर हाइट इनकी होती है। ये, अ, स्लीप करते हैं, बहुत कम सोते हैं, 2 आवर्स इन 24 आवर्स, मतलब 2 घंटे ही सोते हैं एक दिन में, और इनकी लाइफ स्पैन 25 साल होती है, 25 इयर्स तक ये जीवित रहते हैं। नेक्स्ट सवाल ये रहा आपका, फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, अभी डिस्कस किए मैंने। और फ्रेंड्स अगर सेशन अच्छा लगे और आप सेशन में जुड़े हैं, जिन्होंने लाइक नहीं लगाया फटाफट से जाकर लाइक बटन ठोक दें फ्रेंड, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। जल्दी से बता दो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है, मैं फटाफट से पढ़ती हूँ। It looks like a bear but it not spend, But it is not. ये बियर की तरह दिखता है बट ये बियर नहीं है। ये स्पेंड करते हैं 17 आवर्स अ डे स्लीपिंग, सतारह घंटे ये सोते हैं। भैया यहीं से करेक्ट आंसर पता चल गया, मैं आगे का तो पढ़ूंगी ही नहीं। जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या है। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर थ्री स्लॉथ इसका करेक्ट आंसर है। बहुत इजीली आप सभी को आ गया होगा। अगला सवाल एनिमल से, select the correct statement from the following. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है दोस्तों, आपको चुननी है। Animal that have outside ears and hair on their body give birth to their young one. जो जानवरों के बाहरी कान होते हैं, शरीर पर बाल होते हैं, वो युवाओं को, अपने यंग वन को जन्म देते हैं। Animals that do not have outside ears and hair on their body lay eggs. ऐसे जानवर जिनके बाहरी कान नहीं होते, शरीर पर बाल नहीं होते, वो अंडे देते हैं। Animals that do not have outside ears and hair on their body give birth to young one. वो एनिमल जिनके बाहरी कान नहीं होते, शरीर पर हेयर नहीं होते, बाल नहीं होते, वो युवाओं को जन्म देते हैं। और animal that have outside ears and hair they lay egg, मतलब जिनके बाहरी कान होते हैं, शरीर पर बाल होते हैं, भैया वो अंडे देते हैं। जल्दी बताएं कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से बता दो। क्या बात है फ्रेंड्स, शाबाश, करेक्ट आंसर आ गया है। कुछ लोग थ्री बोल रहे हैं, कुछ लोग फोर बोल रहे हैं, बाकी लोग भी लगा दें फटाफट से आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या होगा। इत्मीनान से पढ़ो स्टेटमेंट को और फिर सही जवाब दो। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर है फ्रेंड्स, बहुत इजी। एनिमल्स जिनके बाहरी कान होते हैं, शरीर पे बाल होते हैं, युवाओं को जन्म देते हैं, बिल्कुल सही बात है। एनिमल जिनके बाहरी कान है, कोई भी एनिमल इमेजिन कर लो जिनके शरीर पे बाल है, उन्होंने युवाओं को जन्म देते हैं। और एनिमल जिनके आउटसाइड ईयर्स नहीं होते, शरीर पर बाल भी नहीं होते, वो अंडे देते हैं, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। तो ऑप्शन नंबर ए और बी सही जवाब था, ठीक है, शाबाश, ऑलमोस्ट सभी ने करेक्ट लगाया। नेक्स्ट अप फ्रेंड्स, वाटर चैप्टर को रिवाइज करेंगे फटाफट से, वाटर से आए हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, ठीक है। आज मैंने आपके साथ बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस किए। टेंशन फ्री टिंकू जी, टेंशन मत लो, क्लास रोज ही होती है, ट्यूसडे से लेकर सैटरडे तक मेरी क्लास होती है। साइंस, EVS दोनों मैं पढ़ाती हूँ, तो आप जरूर सेशन में जुड़िए ठीक छह बजे, ठीक है। Which one of the following is a correct statement? भैया इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है, आप बताएं करेक्ट आंसर क्या है, फिर मैं डिस्कस करूंगी। Malaria is caused when a female mosquito which has bitten a malaria patient bites another patient. वो कहते हैं मलेरिया तब फैलता है जब एक मादा मच्छर ने मलेरिया वाले बंदे को काटा और फिर उसने दोबारा किसी और को काटा। Malaria is caused by mosquito bite at night. भैया रात के समय में मच्छर काटा मतलब आपको मलेरिया हो गया। Malaria is caused by mosquito bite, जब मच्छर काटता है आपको मलेरिया हो जाता है। Malaria is caused by female mosquito bite, malaria जो है वो फीमेल मादा मच्छर से के काटने से होता है।
शाबाश मेरे फ्रेंड्स, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर था। वेरी वेरी गुड। अब बहुत लोग ए ए ए लगा रहे हैं, बहुत लोग बी लगा रहे हैं, बहुत लोग डी लगा रहे हैं। फ्रेंड्स देखो फर्स्ट में क्या है, उन्होंने बोला मलेरिया इज कॉज्ड। इस क्वेश्चन में आप हमेशा कंफ्यूजन करते हो, इसलिए क्वेश्चन मैं हमेशा कराती हूँ, रीजन यही है क्वेश्चन कराने का। Malaria is caused when a female mosquito which has bitten a malaria patient bites another patient. अच्छा, मतलब कोई भी फीमेल मच्छर घूम रहा है, किसी बंदे को मलेरिया है, उसने उसको काटा, काट के उसने जब दूसरे को काटा तो मलेरिया फैल जाएगा। ऐसा नहीं है मेरे फ्रेंड्स, एक स्पेशल मस्कीटो होता है जिसको फीमेल मादा एनोफिलिस मस्कीटो कहते हैं। जब वो व्यक्तियों को काटता है तब मलेरिया होता है। ऐसा थोड़ी है कि अगर मान लो कि किसी एक्स वाई जेड बंदे को मलेरिया, एक मच्छर ने उसको काटा, फिर उस मच्छर ने दूसरे को काटा और मलेरिया फैल गया, ऐसा नहीं होता फ्रेंड्स, ठीक है। चलो मलेरिया के बारे में डिस्कस करते हैं। मलेरिया एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज है फ्रेंड्स, बहुत जानलेवा बीमारी है। ये कैसे ट्रांसमिट होता है? एक इन्फेक्टेड मस्कीटो होता है जिसको फीमेल एनोफिलिस मस्कीटो कहते हैं। नाम याद रखिए, मादा एनोफिलिस मच्छर, फीमेल एनोफिलिस मस्कीटो जब किसी व्यक्ति को काटता है तो मलेरिया हो जाता है। इन्फेक्टेड जो मस्कीटो होता है, अब उसमें ऐसा क्या है कि भैया वो मलेरिया कर रहा है, उसमें प्लास्मोडियम पैरासाइट है, प्लास्मोडियम परजीवी है। जब वो काटते हैं किसी व्यक्ति को तो ये पैरासाइट उसकी ब्लड स्ट्रीम में चला जाता है, ठीक है, उसके रक्त में प्रवाह हो जाता है, प्रवेश कर जाता है, जिस वजह से मलेरिया हो जाता है। तो दिक्कत फीमेल मस्कीटो में है। ऐसा नहीं है कि किसी व्यक्ति को मलेरिया उसको किसी भी मस्कीटो ने काटा और दूसरे को काटा तो मलेरिया हो गया। ये स्पेशल काइंड ऑफ मस्कीटो होता है फीमेल एनोफिलिस मस्कीटो, इसकी वजह से मलेरिया होता है, क्योंकि ये क्या कैरी करता है, प्लास्मोडियम पैरासाइट। वो अगर ब्लड में चला जाए तो मलेरिया हो जाता है। क्या होता है मलेरिया केस में फ्रेंड्स? बहुत ठंड लगती है, हाई फीवर होता है, कभी कभी छिड़के बुखार आता है। अब इसका इलाज क्या है? Dried bark of cinchona tree को यूज किया जाता है मलेरिया की मेडिसिन की तरह। लोग पहले के टाइम के लोग क्या करते थे, जो छाल होता था सिंकोना पेड़ का बार्क, उसको लेकर उसको पानी में उबालते थे और उस पानी को पिलाते थे पेशेंट को और मलेरिया ठीक हो जाता था। लेकिन आज के टाइम में टैबलेट्स हैं फ्रेंड्स। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, रोनाल्ड रॉस हैं वो जिन्होंने मच्छर के पेट में झांक कर देखा था और मलेरिया की मेडिसिन बनाई थी, उन्हें नोबेल प्राइज भी मिला था। ये बात ध्यान में रखने का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, फिर से मलेरिया के ऊपर। यार मलेरिया वाटर टॉपिक में से बेस्ट है, ठीक है, इससे क्वेश्चन बहुत बारी और बहुत सारे पूछे जाते हैं। जल्दी से फिर से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा।
Malaria can be detected by testing the blood for the presence of. Malaria जो है उसकी जांच कैसे की जाती है, ब्लड में ऐसा क्या देख लिया जाता है, ऐसा क्या आ जाता है जिससे हमें पता चल जाता है हाँ भाई इस पेशेंट को मलेरिया है। Ruptured liver cell in the blood, जो रप्चर हो जाते हैं लिवर सेल ब्लड में इस वजह से। Larva of mosquito in the blood की भैया रक्त में मच्छर के लार्वा हैं, वहां से पता चल गया। Egg of mosquito in the red blood cell, लाल रक्त कोशिका में मच्छर के अंडे पाए जाते हैं, या plasmodium in the red blood cell, या फिर लाल रक्त में प्लास्मोडियम आ जाता है। और बिल्कुल सही जवाब, एक्सीलेंट, ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर है। प्लास्मोडियम होता है रेड ब्लड सेल में, ये इसका करेक्ट आंसर है। शाबाश फ्रेंड्स। एक और क्वेश्चन वाटर टॉपिक से, ये कॉन्सेप्ट भी इंपॉर्टेंट है जिससे बहुत बारी क्वेश्चन रिपीट होता है, जिनसे क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीट होते हैं और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, वो सारे मैं आपको रिवाइज करा रही हूँ, इन तीनों के क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करा रही हूँ ताकि आपका इन इस चैप्टर से आया हुआ क्वेश्चन रुके नहीं पेपर में। A lemon sink in normal water but float in salty water because the density of। वो कह रहे हैं भैया एक लेमन है जो जो है वो क्या करता है, नॉर्मल वाटर में तो डूब जाता है, नमकीन वाटर में यार तैरने लग जाता है। तो density salty water because the density of घनत्व किस प्रकार है। Salt water is more than normal water, कि भैया डेंसिटी जो सॉल्ट वाटर की होती है वो ज्यादा होती है नॉर्मल वाटर से। Normal water is more than salt water, कि भैया जो नॉर्मल वाटर है उसकी डेंसिटी ज्यादा है सॉल्ट वाटर से। Lemon increases in salt water, कि लेमन इंक्रीज हो जाता है सॉल्ट वाटर में, या लेमन डिक्रीज, मतलब density of lemon increases in salt water या density of lemon decreases in salt water. Correct answer क्या होगा फ्रेंड्स? 170 लोग लाइव जुड़े हैं, लाइक बहुत कम है। जिन्हें सेशन अच्छा लग रहा है और अभी तक लाइक नहीं लगा यार, एक सेकंड लगा के लाइक लगा दो यार, ठीक है, प्लीज फटाफट से सेशन पे लाइक करें और देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर वन है। लेमन सिंक होता है नॉर्मल वाटर में लेकिन फ्लोट करता है सॉल्टी वाटर में, क्योंकि salt water, density of salt water is more than normal water, क्योंकि जो घनत्व है नमकीन पानी का वो ज्यादा होता है, नमकीन पानी का घनत्व ज्यादा है इसीलिए लेमन तैरता है। नॉर्मल वाटर का घनत्व लेमन के कंपैरेटिवली कम है इसीलिए लेमन डूब जाता है। ठीक है जी, तो चलो फ्रेंड्स देखेंगे प्रॉपर्टी ऑफ वाटर देखते हैं। पानी के गुणों में फ्रेंड्स डेंसिटी सबसे इंपॉर्टेंट गुण है जिसपे क्वेश्चन बहुत पूछते हैं, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट गुण है। ठीक है, अब डेंसिटी के केस में क्या होगा मेरे फ्रेंड्स, अब देखो अब जिन जिन चीजों की डेंसिटी वाटर से ज्यादा होगी वो तो पानी में डूब जाएंगे, और जिनकी डेंसिटी वाटर से कम होगी वो पानी में तैरेंगे। साफ सीधी सी बात है, ठीक है। कैसे देखते हैं, अब देखो एग्जाम्पल के तौर पे देख लो, यहां पर देखो, अब दे चाबी की डेंसिटी पानी से क्या हुई, चाबी की जो घनत्व है पानी से ज्यादा है तभी डूब गया, सिक्कों का घनत्व पानी से ज्यादा है तभी डूब गया, इस बॉल का घनत्व पानी से कम है तभी वो तैर रही है, इस लक्कड़ के पीस का घनत्व पानी से कम है तभी वो तैर रही है। जिसकी डेंसिटी, जिसका घनत्व वाटर से ज्यादा होगा वो डूबेगा, और जिसका घनत्व वाटर से कम होगा दोस्तों वो फ्लोट करेगा। ये बात ध्यान में रखिए, ठीक है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, ये मैंने यहाँ पर आपके लिए कुछ एग्जाम्पल्स लगाए हैं, आपके साथ मैंने डिस्कस कर लिए, बहुत इजी। ये सारी चीजें ऊपर क्यों तैर रही हैं? क्योंकि इसकी डेंसिटी पानी से कम है, और ये नीचे क्यों डूबी है? क्योंकि इनकी डेंसिटी, इनका घनत्व पानी से ज्यादा है, ध्यान में रखने का। अब क्वेश्चन क्या पूछा गया था, अंडा या लेमन, फ्रेंड्स एक ही बात है, लेमन या एग ले लो इस एक्सपेरिमेंट में। एक ग्लास में मैंने नॉर्मल पानी रखा, उसके अंदर अंडा डाला, मैंने क्या देखा कि ये अंडा तैर रहा था, ठीक है। नेक्स्ट केस में मैंने क्या किया, एक और ग्लास लिया, अब इस पानी में पांच दस पंद्रह चम्मच नमक के डाले, फिर अंडे को मैंने डाला, ठीक है, ठीक है। तो अब क्या हुआ फ्रेंड्स, ठीक है, जब एक सेकेंड फ्रेंड्स, एक सेकेंड, ठीक है फ्रेंड्स देखो, अब दोबारा से एक बार इसे सुन लो। अब ये है पानी का ग्लास, सॉरी, इस पानी के ग्लास में मैंने अंडा डाला तो अंडा डूब गया। फिर एक और पानी का ग्लास लिया मैंने जिसमें पांच दस चम्मच नमक के डाले और मैंने देखा कि अंडा या लेमन तैरने लगा। यार ऐसा क्यों हो गया, नमक डाला तो लेमन तैर क्यों रहा है, नॉर्मल वाटर में लेमन या अंडा डूब क्यों रहा है? फ्रेंड्स क्योंकि नॉर्मल वाटर में जो एग है, जो लेमन है, उसकी डेंसिटी पानी से ज्यादा है, उसका घनत्व वाटर से ज्यादा है, इसलिए वो डूब रहा है। अब सॉल्टी वाटर में क्या हुआ कि जो अंडे का घनत्व जो है वो पानी से कम हो गया, पानी की डेंसिटी बढ़ गई, अंडे की घट गई। यार अंडे की डेंसिटी घटी तो अंडा तैरने लगा, इसलिए इस केस में अंडा जो है वो फ्लोट करने लग गया है, ठीक है। I hope friends आपको ये समझ आ गया होगा। Thank you so much Neha Mahajan ji. I hope सभी को अच्छा लग रहा है, सभी को समझ आ रहा है। और जो लोग कह रहे हैं मैम नेशनल पार्क रिवाइज कर दो, तुम टेंशन मत लो मेरे दोस्तों, मैं नेशनल पार्क भी रिवाइज कराऊंगी। Thank you so much Mamta ji, बहुत खुशी हुई फ्रेंड्स इतने बच्चे लाइव आए। I hope ये वाला पार्ट अब सभी को क्लियर हो गया होगा। अगर तो ठीक है, नॉर्मल वाटर के केस में क्या है, जो अंडा है, लेमन है, उसकी डेंसिटी ज्यादा है इसलिए वो डूब रहा है। और सॉल्ट वाटर के केस में अंडा लेमन की डेंसिटी कम हो गई क्योंकि आपने नमक डाल डाल के डाल डाल के पानी की डेंसिटी बढ़ा दी यार, पानी का घनत्व बढ़ा दिया, अंडे का कम हो गया उसके कंपैरेटिवली, इसलिए अंडे ने फ्लोट किया। ठीक है, अब याद ये रखिए जो थे ये, I hope मैंने यहाँ पे आपको यहाँ समझ आ गया होगा फ्रेंड्स। ये जो बॉल है ये डूबी और ये बॉल तैरी, इसका रीजन क्या है कि छोटी बॉल की डेंसिटी ज्यादा है और बड़ी बॉल की डेंसिटी वाटर के कंपैरेटिवली कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो तीन बार ये भी रिपीट हुआ है। आप बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। What is the Dead Sea? मृत सागर क्या है? अगर हमें पता है डेड सी क्या है हम तभी इसका आंसर दे पाएंगे, नहीं तो नहीं दे पाएंगे। A sea whose water is poisonous, ऐसा सागर जिसका पानी जहरीला है दोस्तों, उसे डेड सी कहते हैं। A sea which is saltiest of all the ocean and sea, ऐसी सी जो सबसे सॉल्टिएस्ट है, नमकीन है, उसे हम डेड, डेड सी कहते हैं। A sea in which high and low tides are very frequent, ऐसा सागर जिसमें जो ज्वार भाते हैं बहुत ज्यादा ज्यादा हैं और कम होते हैं, हाई और लो टाइड्स आती रहती हैं। A sea in which it is dangerous to sail ship, ऐसी सी जिसमें शिप को सेल करना बड़ा मुश्किल है फ्रेंड्स, तभी इसका नाम डेड सी है। जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। एक्सीलेंट मेरे फ्रेंड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत करेक्ट। और फ्रेंड्स प्लीज अगर आपको कोई भी चीज़ ऐड करानी होती है सेशन में कि मैम ये तरीके से करा दो, ठीक है, आपको पता है स्टूडेंट सेंटर्ड अप्रोच है मेरी तरफ से, पेडागॉजी को बहुत फॉलो करना पसंद करती हूँ मैं, मुझे अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप मुझे बताएं कि मैम ये चीज़ ऐड कर दो, ये चीज़ ऐड कर दो, पेपर पास हो गया, ऐसे कर दो, जैसे आप बोलोगे वैसा भी हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा समय लगेगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की डिमांड मैंने आपकी पूरी की, ठीक है, वो आगे भी होगी। उसके बाद आप जो भी कहते हो मैं वैसे ही कराती हूँ, बस मुझे आपसे एक चीज़ चाहिए कि यार लाइव आया करो, नहीं तो रिकॉर्डेड सेशन ज़रूर देखा करो, इसमें आप ही का फ़ायदा है। मुझे पता है कि अगर मैं पढ़ा रही हूँ तो मैं आपको सेशन में याद भी करा रही हूँ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जो आपको कहीं और नहीं मिलता, ठीक है। पढ़ भी रहे हैं, याद भी कर रहे हैं, यहीं पर सब कुछ करेंगे, प्रीवियस ईयर भी सॉल्व करेंगे, बिना रिविजन के पेपर देने जाओगे, ये दावा आपको मैंने दिया है फ्रेंड्स। तो प्लीज आप साथ साथ बता सकते हो कि मैम ये वाला इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मुझे थोड़ा मुश्किल लगता है यार, ये तो करा ही देना। अ, देखो सुमिता जी, आपने मुझसे पूछा कि मैम आपकी क्लास लेते हैं, आप EVS पढ़ा दोगे तो क्या बुक पढ़नी पड़ेगी? प्रीवियस ईयर पेपर देखो, मैंने आपको EVS पढ़ाई है, आपने मुझसे बहुत EVS पढ़ी, प्रीवियस ईयर पेपर देख लो एक बारी सारे। अगर आपको लगता है कोई ऐसा कॉन्सेप्ट है जो रह गया हो तो आप कवर करो। वैसे ऑलमोस्ट अपनी तरफ से मैंने आपको सब कुछ करा दिया है, ठीक है। अगर आपको फिर भी लगता है कि मैम ये चीज़ में हमें डाउट आ रही है तो वो करा दो, तो आप मुझे वो भी कह सकते हो फ्रेंड्स। I hope आप समझ सकते हो कि मेरे पास हफ्ते में दो से तीन क्लासेस EVS की होती हैं और वो भी सिर्फ एक ही घंटा होता है, तो उस हिसाब से ही मुझे चीज़ें प्लान करनी पड़ती हैं। कुछ रह गया बता दो, मैं करा दूंगी, डन।
तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर टू है सी, जिस which is saltiest of all the ocean and sea, ऐसी सी जो सबसे ज्यादा नमकीन है। डेड सी के बारे में बात करेंगे, सारे के सारे ओशन सी हो गए हैं, सॉल्टी वाटर होता है उनमें। Saltiest of all is Dead Sea, ठीक है, सबसे ज्यादा नमकीन मृत सागर होता है। Approximately 300 gram of salt present होता है एक लीटर पानी में। आपके एक लीटर पानी में 300 ग्राम तक का नमक मिला होता है, इतनी सॉल्टिएस्ट होती है डेड सी। नॉर्मली आप पानी में जंप मारो किसी ओशन में फ्रेंड्स, डूब जाओगे बिना, अगर अगर मान लो आपको स्विमिंग नहीं आती और आपने लाइफ जैकेट नहीं पहनी, आप डूबोगे। लेकिन अगर आप डेड सी में छलांग मारोगे तो आप फ्लोट करोगे। क्यों? क्योंकि अभी अंडे का एग्जाम्पल पढ़ा ना, जब पानी के ग्लास में बहुत ज्यादा नमक आपने डाला तो अंडा तैरा। इसी प्रकार जब पानी में बहुत ज्यादा नमक मिला है तो पानी की डेंसिटी, पानी का घनत्व डेड सी के पानी का बहुत ज्यादा है, तो अगर हम उसमें कूदेंगे तो हमारी डेंसिटी कम है। जिसकी डेंसिटी कम होती है वो फ्लोट करता है, जिसकी डेंसिटी ज्यादा होती है वो डूब जाता है। अब नॉर्मल वाटर के केस में हमारी डेंसिटी ज्यादा, कूद के देख लो डूब जाओगे। डेड सी में हमारी डेंसिटी कम, क्योंकि वाटर में सॉल्ट मिल गया, पानी सॉल्टी वाटर की डेंसिटी घनत्व वैसे ही ज्यादा हो गया, आप कूदो आपकी डेंसिटी कम हो जाएगी और आप फ्लोट करेंगे। I hope ये बात सभी को क्लियर हो गई होगी। साइंस की क्लासेस भी होती हैं फ्रेंड्स, टेंशन नहीं लेने का, साइंस भी मैं कराऊंगी। और टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लो फ्रेंड्स सारे, ठीक है। प्लीज EduTap CTET KVS के नाम से यार पीडीएफ जो होती है इसकी जो हम पढ़ाते हैं वो आपको वहां पे मिलती है। लो ना पीडीएफ जब फ्री में मिल रही है, आराम से डाउनलोड करो, फ्री में डाउनलोड हो जाएगी। आपको नोटिफिकेशन आएगी आज इस इसका सेशन है, आपको वो टाइम टेबल शेयर किया जाएगा कि भैया इतने बजे इस टीचर का सेशन है, इतने बजे इस टीचर का सेशन है। आपको बहुत फायदा होगा। टेलीग्राम पे हमारे चैनल को ज्वाइन करो, फ्री ऑफ कॉस्ट है मेरे फ्रेंड्स, ईजिली, ठीक है। निकी कुमारी जी, साइंस भी ऑलमोस्ट आप सबकी स्ट्रांग हो गई है, बाकी मैं करा दूंगी, मेरी पूरी कोशिश है। आप लोगों ने मुझे बोला था कि आ, हमें मैम प्रीवियस ईयर शुरू कर दो, तो साइंस में प्रीवियस ईयर की सीरीज मैंने शुरू कर दी। फिर आपने बोला मैम टॉपिक वाइज ये ये करा दो, तो टॉपिक वाइज भी हो जाएगा, जैसे आप बोलोगे होगा, फिक्र मत करो, ठीक है। हिमाक्षी जी आपकी भी रिक्वेस्ट पूरी की जाएगी। फिलहाल थोड़े से CTET के टॉपिक कराने ज़्यादा ज़रूरी हैं क्योंकि पेपर एकदम से आ गया। आप जो EVS के एक्ट्स एंड अवार्ड कह रहे हैं वो भी करा दूंगी, नेशनल पार्क्स भी मैं रिवाइज फिर से करा दूंगी, जो लोग कह रहे हैं कि नेशनल पार्क्स भी हमें रिवाइज कराए जाएं, ठीक है। I hope friends आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। मैंने आज पूरे पंद्रह क्वेश्चन आपको कराए, तीन डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से, ठीक है। मैं बाकी चैप्टर्स को भी, हो सकता है किसी दिन सिर्फ एक ही टॉपिक की रिवीजन हो, हो सकता है किसी दिन मैं दो टॉपिक्स लाऊं, किसी दिन तीन टॉपिक्स लाऊं, तो उस हिसाब से मैं करा दूंगी। जिनको जो भी चैप्टर वीक लगते हैं प्लीज मुझे लिख दो अभी कि मैम ये चैप्टर पहले ले लो, मेरा एग्रीकल्चर वीक है, मेरा एनिमल वीक है, मेरा ट्रेन जर्नी वीक है, मेरा ट्रैवल वीक है, जो भी आपको वीक लगता है बता दो, उस हिसाब से मैं फिर से आपको पढ़ा दूंगी सारा कुछ।
बट शर्त एक है, सेशन में आओ, सेशन को शेयर करो जितना कर सकते हो और लाइक ठोक के जाओ भैया, ये दो तीन काम तो आपको करने ही पड़ेंगे, ठीक है, एटलीस्ट। कोई बात नहीं Tamanna ji, very good Priya Shukla, 15 out of 15। Tamanna ji कुछ नहीं होता अगर 10 मार्क्स भी आए आपके, अच्छे मार्क्स आए हैं। यहाँ पर जो 5 क्वेश्चन आपके गलत हुए, पेपर में वो क्वेश्चन गलत ना हो, आप इसके बारे में सोचो। बहुत अच्छा हुआ कि आज गलत हो गए, तब ना हो, ठीक है। Thank you so much Neha Mahajan ji, 15 out of 15, very good friends. Class लगा लो, मैं बहुत सच में कोशिश करती हूँ कि मैं आपको मैक्स टू मैक्स अच्छा और सब कुछ कराऊं तो आपको फायदा ही होगा, ठीक है। साथ साथ अपनी तैयारी भी करते रहें, आपको और जहां पर भी सेशन देखने जाने हैं जाएं, लेकिन मेरे सेशन में ज़रूर आएं, इंपॉर्टेंट सेशंस होते हैं। आप जहां भी सेशन देखें, एनसीईआरटी की बुक्स पढ़ें, प्रीवियस ईयर खुद से सॉल्व करें, जो भी करें, बट सेशन में आए फ्रेंड्स, रिवीजन और तैयारी और जो वो लर्न कराने वाली बात है ना, जो कनेक्शन लगा के, वो मैं बहुत अच्छा कराती हूँ, तो प्लीज़ आप सेशन में ज़रूर जुड़ा कीजिए। सभी को गुड नाइट है, ठीक है। तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, 3-4 गलत हो गए, कोई फर्क नहीं पड़ता। जाने से पहले लाइक जरूर कीजिए जिनको सेशन अच्छा लगा। Thank you so much, bye, take care, good night है सभी को फ्रेंड्स। कल मिलते हैं 6 बजे ट्रेन जर्नी के क्वेश्चंस के साथ।